आज की recipe बनाते हुए मुझे Katrina Kaif का एक बहुत ही अच्छा सा डायलॉग याद आ गया एक पिक्चर का, जो कि मेरी तो one of the favourite movie है, जिसमें वो बोलती है कि मेरी फेवरेट recipe है मूंग दाल के पकौड़े और पुदीने की चटनी, और बारिश के मौसम में मिल जाए तो फिर क्या बात है। फिलहाल यहाँ पानी तो नहीं बरस रहा है, लेकिन यही मैंने बनाया है जो कि आज आप लोग के साथ शेयर करने के लिए जा रही हूँ। Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad। कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। आप में से जिसको जिसको याद आ जाए ना कि ये किस पिक्चर का डायलॉग है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक मसाला ले लिया है हमने, बनाया है, जिसमें धनिया लिया है, सौंफ लिया है, जीरा और काली मिर्च, ये सारी चीज़ें लिए। क्वांटिटी स्क्रीन पे दिख रही होगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। इसको हम बिल्कुल बारीक सा नहीं पिसें, हल्का सा दरदरा करके हम इसको पिस लेंगे। और इसके बाद इसमें हरी मिर्च और अदरक, करी करी पत्ता ये भी डाल करके पिस लेंगे। तो भाई मूंग दाल के पकौड़े बन रहे हैं तो, तो मूंग दाल तो ज़रूरी है। और वो मूंग की दाल कैसी है, हमने ली है ये पीली वाली, यानी बिना छिलके वाली। आप चाहें तो छिलके वाली भी ले सकते हैं, दोनों तरह से बहुत अच्छे बनते हैं। दो से तीन घंटे के लिए मूंग की दाल को भिंगा लीजिए। छिलके वाली अगर आप ले रहे हैं तो शायद चार घंटे लग जाए भीगने में। मूंग की दाल बिना छिलके वाली दो घंटे में बहुत अच्छी भीग जाती है। अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिए, पानी निकल जाए तो इसके बाद इसको इस तरह से हल्का सा कोर्स हम पीसेंगे, बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनाएंगे और बहुत मोटा भी नहीं रखेंगे। हल्का सा पानी डालेंगे और इसको हम पीस लेंगे और पीसने के बाद उसी बोल में डाल देंगे जिसमें अभी हमने मसाला निकाला था। जब तक हम ये दाल पीसते हैं तब तक आप एक चीज़ बताइए, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है कि नहीं? अगर नहीं किया है तो किस चीज़ का वेट कर रहे हैं? प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। recipe पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिए। फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। चलिए देखिए हमारी दाल तो पिस गई है। दाल पिस करके किनारे रख देते हैं। चलिए इतनी देर में हम चटनी बना लेते हैं। तो उसके लिए हमने ले लिया है ये कैरी, अमिया, आप क्या क्या कहते हैं इसको भी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो हमारे यहाँ कहते हैं इसको अमिया। तो मेरी एक अमिया तो एकदम कच्ची थी, दूसरी वाली हल्की सी पक गई थी, जिसमें कि बड़ा अच्छा सा खट्टा मीठा सा स्वाद आ रहा था। और कितने लोग आप में से भी ये काम करते हैं कि जब भी ये अमिया वाली चटनी बनाने के लिए जाते हैं तो उसमें एक पीस निकाल करके चख ज़रूर लेते हैं कि बड़ा मज़ा आता है ना उसको खा करके, खट्टी खट्टी सी। तो वो ले लिए। देखिए इसमें से एक आपको हल्की सी पक्की दिख रही होगी। थोड़ी धनिया की पत्ती ले ली है, अदरक ले लिया है, हरा मिर्चा ले लिया है और खूब ढेर सारा फ्रेश पुदीना ले लिया है। इसमें हम दो चीज़ें ज़रूर डालते हैं। पता नहीं आप इस अमिया की चटनी में इसको डालते हैं कि नहीं डालते हैं। अगर डालते हैं तो बहुत अच्छी बात है, कमेंट में यस लिख दीजिएगा। नहीं डालते हैं तो अब की बार डाल करके ज़रूर देखिएगा। वो क्या चीज़ है, इसमें हम kala namak और hing डालते हैं। इसको डाल करके देखिएगा, इसका स्वाद बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो स्वाद के हिसाब से नमक डाल दीजिए, बहुत थोड़ी सी hing डाल दीजिए, थोड़ा सा kala namak डाल दीजिए, थोड़ा सा जीरा डाल दीजिए और इसको थोड़ा सा खट्टा मीठा स्वाद देने के लिए थोड़ा सा इसमें गुड़ भी डाल दीजिए।
बहुत ज़रा सा पानी डालिए, बिल्कुल इसको चला करके अच्छी तरीके से और चटनी बना लीजिए। बहुत देर तक नहीं चलाइएगा और अगर आपको लगे कि आपकी चटनी हल्की सी कालीपन पे जा रही है तो इसको बर्फ़ डाल करके करिएगा, चटनी बनाइएगा तो इसमें बिल्कुल ऐसे ही प्यारा सा हरा रंग आएगा और काफ़ी देर तक ये मेंटेन रहेगा और काली नहीं पड़ती है अगर बर्फ़ डाल करके बनाया जाता है। वैसे ये टिप आप लोगों ने बहुत लोगों से सुनी होगी और शायद आप फॉलो भी करते हो। चटनी तैयार हो गई है। चलिए अपने पकौड़ी का पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो मूंग की दाल तो पिस गई थी, इसमें डाल देंगे haldi, नमक। ज़्यादा चीज़ें इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें थोड़ा सा kala namak डाल देंगे, थोड़ा सा इसमें hing डाल देंगे और बस सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और खूब ढेर सारा इसमें dhaniya patti डाल देंगे। और हमने इसको डाल दिया है इसमें palak। तो मेरे पास palak भी रखी हुई थी तो एक गड्डी palak भी काट करके डाल दी है। आपको अगर, आप लोग अगर प्याज खाते हो तो इसमें प्याज भी फाइन चॉप करके इसमें डाल सकते हैं। इसको बाइंड करने के लिए, क्योंकि जो मूंग की दाल होती है ना उसमें बाइंडिंग बहुत अच्छी नहीं होती है, तो उसको बाइंड करने के लिए हमने डाल दिया है चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो अफसोस की बात नहीं है, आप बहुत सारी चीज़ें इसमें ऑल्टरनेटिव डाल सकते हैं। आप इसमें बेसन डाल सकते हैं, आप इसमें आटा भी डाल सकते हैं, गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं और आप इसमें अरारोट या कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं थोड़ा सा। चावल का आटा डालने से थोड़ा कुरकुरापन ज़्यादा आ जाता है, थोड़ी क्रिस्पी अच्छी सी हो जाती है जो पकौड़ियाँ बनती हैं। लेकिन अगर आप बेसन इसमें डाल रहे हैं ना तो ध्यान रखिएगा बेसन को खूब अच्छी तरीके से फेंट लीजिएगा। तो पहले मूंग की दाल और बेसन पहले डाल लीजिएगा, अच्छी तरीके से फेंट लीजिएगा और उसके बाद बाकी चीज़ें डालिएगा, क्योंकि जो बेसन होता है ना वो उसमें थोड़ा सा चिपचिपापन ज़्यादा होता है। जब आप पकौड़ी बने, बनाने लग जाएंगे ना तो वो दांत में चिपकेगी, तो इसको अवॉइड करने के लिए आप पहले बेसन को अच्छे से फेंट लीजिएगा। छोटी छोटी सी टिप्स अगर आप वीडियो बहुत ध्यान से देखिए ना और मेरी टिप्स सारी ध्यान में रखिए तो आप भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना सकते हैं। देखिए अभी थोड़ा सा हमको ये और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल दीजिएगा, लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आप तुरंत बनाने जा रहे हैं तब तो पानी डालिएगा, लेकिन अगर आपको रखना हो बैटर थोड़ी देर बाद बनाना हो तो इसमें पानी बिल्कुल मत डालिएगा, क्योंकि इसमें हमने नमक डाल दिया है, palak डाल दिया, अगर आप प्याज भी डालने जा रहे हैं तो ये सारी चीज़ें फिर पानी छोड़ती हैं, तो आपका बैटर बहुत गीला हो जाएगा, फिर हैंडल करना मुश्किल हो जाएगा। तेल खूब अच्छा सा गर्म करिएगा, उसके बाद फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा। जैसी भी साइज़ की आपको पकौड़ियाँ बनानी हो वो डालिए और खूब अच्छा सा क्रिस्पी होने तक इसको दोनों साइड से तल लीजिए। फ्लेम को ध्यान रखिएगा कि मीडियम रखिएगा, लेकिन जब पकौड़ी डाल रहे हो ना तो तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। अगर हल्का गर्म हुआ ना तो तेल बहुत, पकौड़ियाँ आपकी बहुत ज़्यादा तेल पी लेती हैं। और तेल अच्छा गर्म होता है उसके बाद आप मीडियम करते हैं तो आपकी पकौड़ियाँ जो हैं ऊपर से खूब अच्छी क्रिस्पी भी हो जाती हैं, अंदर से खूब अच्छी तरीके से पक भी जाती हैं। तो लीजिए हमारी तो पकौड़ी बन करके तैयार है। और थोड़ा सा वो Katrina Kaif वाला लुक देने के लिए, क्योंकि उसने तो उस पिक्चर में वो दोने में खाया था, वो जो हरा वाला दोना होता है ना पत्ते वाला, उसमें खाया था, वो मेरे पास नहीं था, तो हमने सोचा इसी दोने में उसी की फील ले आते हैं। तो बस इसको इसी तरीके से सर्व किया, थोड़ा सा स्ट्रीट स्टाइल लुक देने के लिए। और ये इतनी चटपटी बनी थी और चटनी इतनी मज़ेदार बनी थी। तो फ्रेंड्स, होप करती हूँ कि आज की recipe आपको अच्छी लगेगी। अगर आप ट्राई करें तो हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको recipe कैसी लगी और कब बनाने जा रहे हैं ये ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.